दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि किसी भी एप को अपडेट कैसे करते हैं और किसी भी एप को अपडेट करना क्यों जरूरी है तो इसको जानने के लिए इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक देखिएगा अगर हमारे आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ही कर लिजएगा चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो सबसे पहले जान लेते हैं कि एप को अपडेट करना क्यों जरूरी है देखिए आप जितने भी एप यूज करते हैं उनमें कुछ न कुछ नए फीचर एड होते रहते हैं और उन फीचर को उप्योग करने के लिए एप को अपडेट करना जुरूरी होता है जब तक आप एप को अपडेट नहीं करेंगे तब तक उस एप में एड़ फीचर का उप्योग नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों, अब हम लोग जान लिए कि एप को अपडेट करना क्यों जुरूरी है, अब जान लेते हैं एप अपडेट कैसे करते हैं, तो दोस्तों एप अपडेट करने के लिए आपको प्लेश्टोर पर चली जानी है, प्लेश्टोर पर जाने के बाद आपको कोने में अप क्लिक करने के बाद आपको second option आप यहाँ पर देख सकते हैं update available इस पर क्लिक कर देंगे क्लिक करने के बाद आपके mobile में जिन एप को update करना जरूरी है वो सब एप यहाँ पर show हो जाएंगे अब आपको जिन एप को update करना है उसके सामने update का एक option है उस पर क्लिक करेंगे जैसे कि मैं एक करके दिखा देता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं कैरियर सर्विस मेरा जो एफ है वह अपडेट होने लगा तो दोस्तों आप इस तरह से किसी भी एफ को अपडेट कर सकते हैं तो दोस्तों आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको इंफर्मेटिव लगी होगी यदि वीडियो इंफर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर हमारे चानल पर नया है तो चानल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद